Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम NET के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई 10 आत्मकथा, जीवनी तथा अन्य गद्य विधाएँ के अंतर्गत मुर्दहिया आत्मकथा के परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इस आत्मकथा के महत्वपूर्ण बिंदुओं को। डॉक्टर तुलसीराम दलित लेखन में अपना एक अलग स्थान रखने वाले साहित्यकार थे। उनके लेखन में शांति, अहिंसा और करुणा व्याप्त है। दलित समुदाय में पैदा होने के चलते उनका बचपन कथित मान्यताओं और बंधनों से जूझने के साथ ही सामाजिक एवं आर्थिक कठिनाइयों में बीता। बचपन से किताबों के शौकीन डॉक्टर तुलसीराम को मार्क्सवाद से बहुत संबल और साहस मिला। डॉक्टर तुलसीराम ने अपने लेखन में दलित जीवन के कष्टों, यातनाओं, उपेक्षाओं, प्रताड़ना आदि की खुलकर अभिव्यक्ति की और सामाजिक बंधनों पर जमकर हमला बोला। डॉक्टर तुलसीराम की आत्मकथा दो खंडों में विभक्त है। प्रथम खंड का नाम मुर्दहिया है तथा द्वितीय खंड का नाम मणिकर्णिका है। मुर्दहिया में डॉक्टर तुलसीराम ने अपने जीवन कथा को पाठक के सामने वैसे रख दिया है जैसा कि उन्होंने जिया और महसूस किया है। मुर्दहिया आजमगढ़ में स्थित लेखक के गांव के शमशान घाट का नाम है। यह दलित जीवन की कर्मस्थली है। मुर्दहिया की भूमिका में डॉक्टर तुलसीराम यह स्पष्ट करते हैं कि मेरे भीतर से मुर्दहिया को खोद खोद कर निकालने का काम तद्भव के संपादक अखिलेश ने किया है। अर्थात मुर्दहिया लिखने की प्रेरणा और ऊर्जा उन्हें लेखक संपादक अखिलेश के अत्यंत निवेदन से मिली। मुर्दहिया में लेखक के बचपन से लेकर उनके स्नातक की शिक्षा तक की जीवन यात्रा का विवरण है। मुर्दहिया यानी गांव का वह कोना जहां मुर्दे फूके जाते हैं। मुर्दहिया यानी गांव का वह हिस्सा जहां मरे हुए जानवरों के चमड़े उतारे जाते हैं। तुलसीराम द्वारा अपनी आत्मकथा को मुर्दहिया नाम देना केवल एक शीर्षक मात्र नहीं अपितु उनकी रचना की आत्मा है। डॉक्टर तुलसीराम इस आत्मकथा के माध्यम से पूरे भारतीय देहाती गांव में फैले अंधविश्वास को अपने गांव के जरिए बताते हैं। अंधविश्वास हिंदू संस्कृति सत्ता को बनाए रखने के लिए रचे गए हैं। मुर्दहिया इसका पर्दाफाश करती है। यह आत्मकथा सात भागों में विभाजित है जो निम्न है। पहला, भूतही पारिवारिक पृष्ठभूमि। दूसरा, मुर्दहिया तथा स्कूली जीवन। तीसरा, अकाल में अंधविश्वास। चौथा, मुर्दहिया के गिद्ध तथा लोकजीवन। पांचवा, भूत भूतनिया नागिन। छठा, चले बुद्ध की राह तथा सातवां, आजमगढ़ में फाका काशी।
मुर्दहिया दलित समाज की त्रासदी और भारतीय समाज की विडंबना का सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक आख्यान है। आत्मकथा में लेखक की जाति की अवस्थिति का कारण सहित वर्णन है। इन्हीं सिवानों से घिरे हुए हमारे गांव के सबसे उत्तर में अहीर बहुल बस्ती थी, जिसमें एक घर कुम्हार, एक घर नोनिया, एक घर गरेरिया तथा एक घर भरभूजा का था। बीच में ब्राह्मण टोला तथा तमाम गांव की परंपरा के अनुसार सबसे दक्षिण में हमारी दलित बस्ती। एक हिंदू अंधविश्वास के अनुसार किसी गांव में दक्षिण दिशा में से ही कोई आपदा, बीमारी या महामारी आती है, इसलिए हमेशा गांव के दक्षिण में दलितों को बसाया जाता है। मुर्दहिया आत्मकथा में वेदना, आक्रोश व उत्तेजना का उतावलापन नहीं है, अपितु इसमें सभी चीज़ों को बड़ी बारीकियों से पेश किया गया है। लेखक ने धर्मपुर गांव आजमगढ़ की बहुउद्देशीय कर्मस्थली मुर्दहिया को कहा। मुर्दहिया पुस्तक का पहला वाक्य, मूर्खता मेरी जन्मजात विरासत थी। पुस्तक की भूमिका में तुलसीराम आजमगढ़ की मुर्दहिया को निकालने का श्रेय तद्भव पत्रिका के संपादक अखिलेश को दिया है। चेचक से ग्रसित होने पर अपने चेहरे की तुलना लेखक ने आखा अर्थात अनाज छानने का छन्ना छलनी की बाहरी सतह से की। लेखक ने रामचरण भैया की तुलना मृच्छकटिकम से के सकार, सकार से की है। दिलीप मंडल ने तुलसीराम को भारत का ग्राम ग्रामसी की संज्ञा दी। तुलसीराम को एक सौ बासठ रुपये की स्कॉलरशिप मिली थी, जिसमें से इक्यासी रुपये उनके गहरे दोस्त देवराज सिंह ने चाकू दिखाकर ले लिए थे। मुर्दहिया में गरीब गरीबी और भूखमरी का ऐसा पीड़ादायक चित्रण मिलता है जहां किसी अर्थशास्त्री की निगाह शायद ही गई गई होगी। बरसात के समय कड़की के दिनों में मैदानी चूहों का मांस और बरसाती मछलियां खाकर तथा चूहों के बिलों से गेहूं की बालियों से अनाज निकालना दलित जीवन की विभीषिका को प्रस्तुत करता है। आइए इस आत्मकथा के उद्देश्य को देखते हैं। मुर्दहिया का फलक बहुत विस्तृत है। कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के रेखांकन से मुर्दहिया की व्यापकता को समझा जा सकता है, जैसे लेखक की घरेलू परिवार पारिवारिक स्थितियों और टूटते बिखरते बाल मन की सच्चाइयाँ। दूसरा, पाठशाला में मौजूद जातिगत भेदभाव और अपमान का बोध। तीसरा, ग्रामीण संस्कृति और सामाजिक सांस्कृतिक रिश्तों की बनती बिगड़ती कहानी। बौद्ध धर्म, बौद्धकालीन भारत और बौद्धों के प्रति नव, नफरत का प्रामाणिक दस्तावेज की पेशगी। लोक भाषा और लोक कला की अद्भुत प्रस्तुति। स्त्री पुरुष संबंध, नैतिकता, मूल्य और सामाजिक मान्यताओं का यथार्थपरक अंकन।
बेगारी प्रथा और दलित चेतना का क्रमिक विकास, अपमान, अनादर होना, गरीबी और शोषण के बीच प्रेम, सहयोग और संबल आदि, यही व्यापकता इस कृति को अन्य से विशिष्ट बनाती है। तो आइए इस आत्मकथा के पात्रों के बारे में जानते हैं। जूठन, लेखक के दादाजी, जिन्हें प्रचलित अंधविश्वास के अनुसार किसी भूत ने लाठी से लाठी से पीट पीट कर मार डाला था। मुसरिया, सौ वर्ष से भी ज़्यादा जीवित रहने वाली लेखक की दादी। धीरजा, लेखक की माताजी, सीधी सादी घरेलू स्त्री। जंगू पांडे, अस्सी वर्षीय ब्राह्मण, जिन्हें निर्वंश और अविवाहित होने के कारण गांव के लोग अपशकुनी मानते थे। नग्गर, लेखक के पिता के तीसरे भाई, स्वभाव से क्रूर, शिवनारायण पंथी धर्मगुरु भी थे। सोमर, लेखक के पिता के सबसे बड़े भाई, 112 गांव के चमारों के चौधरी। मुनेसर, लेखक के पिता के दूसरे नंबर के भाई, शिवनारायण पंथी धर्मगुरु, कलकत्ते की एक जूट मिल में मजदूर। मुन्नर, लेखक के पिता के चौथे नंबर के भाई, अन्य सभी भाइयों की अपेक्षा सहज और समन्वयवादी व्यक्ति, पूरे संयुक्त परिवार के मुखिया। अमीका पांडे, साइत बताने वाले और पतरा देखने वाले पंडित। मुंशी रामसूरत, लेखक प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक, जाति पाति के भेद करने वाले। परशुराम सिंह, हेड मास्टर। सुभागिया, जिसके नवविवाहित मजदूर पति का कलकत्ते से भेजा गया खत लेखक पढ़ता है। यह एक युवा सुंदर और विवाहित दलित लड़की है। संकटा सिंह, प्राथमिक विद्यालय में लेखक का सबसे करीबी मित्र। कुंदन, लेखक के नग्गर चाचा का बेटा, जिसे चुड़ैल के सपने आते थे। किसुन किसुनी भौजी, बाईस वर्ष की यह स्त्री अपने हृदय विदारक गृहस्थिक और वैवाहिक दुख को चिट्ठी के मार्फत कोयलड़ी में मजदूरी कर रहे अपने पति तक पहुंचवाती है। चिट्ठी लिखने का काम बालक तुलसीराम का होता है। जेदी चाचा, लड़कपुर लर, लड़खूर गांव के सामान्य हरवाहे, जिन्हें द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेज अन्य मजदूरों के साथ जबरन उठा ले गए थे। पत्तू मिशीर, जिसके बगीचे से लेखक मलदहिया आम तोड़ता है और पत्तू उसे शुद्ध बाबा का भूत समझकर डर जाता है। करपात्री जी, राम राज्य परिषद पार्टी के नेता, हिंदू कोड बिल के विरोधी। हीरालाल, लेखक के सहपाठी परंतु अकारण ही लेखक से ईर्ष्या रखने वाले। पारसनाथ पांडे, लेखक को स्वाधीनता के सेनानियों के बारे में पढ़ाने वाले शिक्षक, गंभीर तथा विनम्र। लाल बहादुर सिंह, एक बड़े जमींदार के आवारा शराबी बेटे जो हाई स्कूल के छात्र व लेखक के मित्र भी थे।
सुग्रीव सिंह गोरखपुर विश्वविद्यालय से बीए पास करके आए हुए शिक्षक, ये हिंदी पढ़ाते हैं, लेखक को खूब प्रोत्साहित करते हैं और उसके संरक्षण की भूमिका निभाते हैं। चिंतामणि सिंह एक बड़े जमींदार के पुत्र, लेखक के सहपाठी और घोर हितैषी। रूपराम परीक्षा के लिए लेखक जिसके घर पर किराएदार के तौर पर रुकता है और यह रूपराम लेखक के ऊपर हीरालाल सिंह नामक सवर्ण छात्र द्वारा किए गए हिंसक व्यवहार का बदला लेने के लिए भी तैयार हो जाता है। तपसी राम लेखक से बीएचयू में हुई भेंट के बाद लेखक के मित्र बन जाते हैं, वही एलएलबी के छात्र हैं। ये लेखक को लगातार प्रेरणा और हौसला देते हैं कि आगे की पढ़ाई यहीं बीएचयू में करनी है। रामधन आजमगढ़ के प्रसिद्ध दलित नेता देवराज सिंह ऊपर से लेखक के मित्र बनते हैं, परंतु छल और विद्वेष से लेखक की छात्रवृत्ति में से आधे इक्कीस इक्यासी रुपये जबरन ले लेते हैं। विजयी पांडे लेखक के जा, लेखक की जाति के 128 लोगों के खिलाफ झूठा मुकदमा दायर करने वाला शख्स। अरुण कुमार सिंह आजमगढ़ के कम्युनिस्ट नेता और विधानसभा सदस्य तेज बहादुर सिंह के नाती और लेखक के घनिष्ठ मित्र जो आजीवन रहे। आइए देखते हैं इस आत्मकथा के कथा वस्तु को। डॉक्टर तुलसीराम कहते हैं, इसमें मेरा दर्द है, मेरे समाज का दर्द है, मेरा पूरा जीवन ही मुर्दहिया है। मुर्दहिया आत्मकथा में गांव में घटित हर घटना को अंधविश्वास से जोड़कर देखा जाता है। उल्का पिंड का रात में टूटने को भूत समझा जाता है। जब कोई उड़ता हुआ कौवा किसी को पैरों या चोंच से मार देता है तो इसे भी अपशकुन मान माना जाता है। बचपन में तुलसीराम को चेचक निकल आने व उसमें इसमें उनकी एक आंख चले जाने से घर वाले घर वालों समेत सभी गांव वाले उन्हें अपशकुनी मानते हैं। डॉक्टर तुलसीराम लिखते हैं कि मेरे दादा परदादा गांव के ब्राह्मण जमींदारों के खेतों पर बंधुआ मजदूर थे। उन जमींदारों ने ही कुछ खेत उन्हें दे दिया था। गांव के अन्य दलित भी उन्हीं जमींदारों के यहाँ हल चलाने का काम करते थे। यह हरवाही पुश्त दर पुश्त चली आ रही थी। अतः जजमानी प्रथा के भयावह स्वरूप का विस्तृत चित्रण करते हुए डॉक्टर तुलसीराम ने अकाल के दिनों में भुखमरी के शिकार वंचित समुदायों की बेबसी को दर्शाया है। नाइयों, धोबियों, मुसहरों और नटों की बदहाली का मार्मिक चित्रण मुर्दहिया में मिलता है। यह चित्रण स्व और सामुदायिक संवेदना का विस्तार है। इस प्रस्तुति से ही मुर्दहिया मात्र एक व्यक्ति, एक जाति का जाति या मात्र एक समूह की गाथा नहीं है, अपितु वेदना का सामू सामुदायिकरण है।
डॉक्टर तुलसीराम द्वारा लिखित मुर्दहिया आत्मकथन अपशकुन से शुभ शकुन तक के सफ़र को वर्णित करता है। शिक्षा से कौन सा परिवर्तन हो सकता है और इसका बखान है और आदर्श उदाहरण प्रस्तुत आत्मकथन है। मुर्दहिया में शिक्षा और शिक्षण तंत्र की जिस विद्वता का वर्णन मिलता है, वह प्रगति के सारे दावों को खोखला साबित करता है। अध्यापक मुंशीराम और विशेषकर सूरत लाल द्वारा दलित बच्चों को बात बात पर स्कूल में चमरकीट कहकर अपमानित करना बाल मन पर स्थायी चोट करता है। बरसात के दिनों में झोपड़ियों और खपरैल के घरों में पानी टपकने के बीच कई कई रातें ऐसी ही जागते गुजार देना दलितों की गरीबी का मुर्दहिया मार्मिक चित्रण करती है। मुर्दहिया जैसी रचना रचनाएं विषमता परक समाज को समता में बदलने की पृष्ठभूमि तैयार कर रही है। हिंदू समाज में व्याप्त हिंसा, घृणा, शोषण एवं वर्चस्व को मुर्दहिया बेपर्दा करती है। साथ ही दलित वर्ग की जटिलताओं एवं विसंगतियों का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य भी उद्घाटित करती है। यह आत्मकथा दलित जीवन संघर्ष की, की सिर्फ वेदनामयी गाथा ही नहीं है, अपितु लोक जीवन की विविध छवियों और सामाजिक सच्चाइयों की पड़ताल भी करती है। आइए देखते हैं इस आत्मकथा के महत्वपूर्ण पंक्तियों को। भूमिका से मुर्दहिया हमारे गांव धर्मपुर आजमगढ़ की बहुउद्देशीय कर्मस्थली थी। चरवाही से लेकर हरवाई तक के सारे रास्ते वहीं से गुजरते थे। अगली पंक्ति, हमारे गांव की जियोपॉलिटिक्स यानी भू राजनीति में दलितों के लिए मुर्दहिया एक सामरिक केंद्र जैसी थी। बचपन में दुखित होने का मतलब होता था आंखों में आंसू आ जाना। ऐसे अवसरों पर मेरी दादी आंख धो लेने को कहती थी, किंतु आज का अनुभव बताता है कि चंद पानी के छींटों से दुख की निशानी नहीं मिट पाती। अगली पंक्ति, बढ़ते हुए शहरीकरण ने हर एक के जीवन को प्रभावित किया है, भूत भी इससे अछूते नहीं हैं। भूत ही पारिवारिक पृष्ठभूमि से मूर्खता मेरी जन्मजात विरासत थी। अगली पंक्ति, हकीकत तो यह है कि आज भी करोड़ों भारतीय मीनांदर की कसौटी पर खरा उतरते हैं। अगली पंक्ति, गांव वालों का कहना था कि मेरी दादी ने कौवा का मांस खाया है, इसलिए वह मरती नहीं है। अगली पंक्ति, संभवतः मेरे माँ बाप की सर्वोच्च आकांक्षाओं की पहुंच मुझे एक सिद्धहस्त मच्छर मड़वा के रूप में देखने तक ही सिमट कर रह गई थी। अगली पंक्ति, उस समय गांव में दलितों के अलग देवी देवता होते थे जिनकी पूजा सवर्ण नहीं करते थे। हमारे गांव में चमरिया माई और डी बाबा दो ऐसे ही देवी देवता थे जिनकी पूजा दलित करते थे। अगली पंक्ति, किसी शिव नारायण पंथी की मृत्यु हो जाने पर हिंदुओं की तरह उसकी लाश को जलाया नहीं जाता, बल्कि मुसलमानों की तरह दफनाया जाता था। किसी किसी को गंगा नदी में बहा भी दिया जाता था। मुर्दहिया तथा स्कूली जीवन से अमिका पांडे शादी विवाह से लेकर फसल बोने तथा काटने तक की साइत बताने के लिए मशहूर थे। अगली पंक्ति, उस समय के अध्यापक बरसात बताने पर हर एक का जन्मदिन एक जुलाई, जाड़ा बताने पर एक जनवरी या गर्मी बताने पर एक मार्च लिख देते थे। यही फॉर्मूला भारत के अनेक गांवों में आज भी प्रचलित है। परिणाम स्वरूप नौकरी पेशे वाले अधिकतर दलित इन्हीं तारीखों पर रिटायर हो जा हो जाते हैं। अगली पंक्ति, कक्षा दो में जाने के लिए मुंशी जी ने हर बच्चे से दो रुपया पसकराई यानी पास कराने का घूस लिया। यह दो रुपया मुझे बड़ी मुश्किल से घर से प्राप्त हुआ। यह पसकराई सभी अध्यापक लेते थे और जो बच्चा नहीं देता उसे फेल कर दिया जाता था। अगली पंक्ति, दादी लेटकर अपने दो घुटनों को मोड़कर मुझे बैठा लेती और झूले की तरह आगे पीछे झुलाते हुए एक छोटी सी काव्यमय कहानी गाती जाती। वह कहानी इस प्रकार थी। राजा रानी आवेली, पोखरा खनावेली, पोखरा के तीरे तीरे इमली लगावेली, इमली के खोडरा में बत्तीस अंडा, रामचंद्र फटकारे डंडा, डंडा गयल रेत में मछली के पेट में, कौआ कहे काँव काँव, बिलार कहे झपटो, आ लगड़ी के टांग धई के रहरी में पटको, रहरी में पटको। यह कहानी खत्म होते ही दादी जोर जोर से लला पला लला पला कहते हुए पैरों पर बैठाए मुझे ऊपर हवा में उछाल देती। अगली पंक्ति, हमारे घर में सोने के लिए जाड़े के दिनों में घर की फर्श पर धान का पोड़ा अर्थात पुआल बिछा दिया जाता था। उस पर कोई लेवा या गुदरी बिछाकर हम धोती ओढ़कर सो जाते। अगली पंक्ति, हमारे क्षेत्र के तमाम ब्राह्मण उस समय की दो बैलों की जोड़ी चुनाव चिन्ह वाली कांग्रेस पार्टी के कट्टर समर्थक थे। अगली पंक्ति, इन्हीं सिवानों से घिरे हमारे धर्मपुर गांव के सबसे उत्तर में अहीर बहुल बस्ती थी, जिसमें एक घर कुम्हार, एक घर नोनिया, एक घर गरेरिया तथा एक घर गोड़ भरभूजा का था। बीच में बवन बवनौटी ब्राह्मण टोला तथा नाम तमाम गांवों की परंपरा के अनुसार सबसे दक्षिण में हमारी दलित बस्ती। एक हिंदू अंधविश्वास के अनुसार किसी गांव में दक्षिण दिशा से ही कोई आपदा, बीमारी या महामारी आती है, इसलिए हमेशा गांव के दक्षिण में दलितों को बसाया जाता था। अतः मेरे जैसे सभी लोग हमारे गांव में इन्हीं महामारियों आपदाओं का प्रथम शिकार होने के लिए ही दक्षिण की दलित बस्ती में पैदा हुए थे। अगली पंक्ति, रोज स्कूल जाते हुए ऐसा नज़ारा देखना हमें अत्यंत भयभीत कर देता था। उनके बारे में अफवाह फैली हुई थी कि मुर्दा खाने से ये सियार पागल हो जाते हैं, इसलिए आदमी को दौड़ा कर वे काट कर खा जाते हैं। इस डर से उन्हें कोई उन्हें भगाने नहीं जाता था और ना ही कोई उन बची खुची लाशों को फिर से दफनाने ही जाता। अकाल में अंधविश्वास से मैं गणित के प्रश्नों को चिकनी ज़मीन चिकनी ज़मीन पर खपड़े से लिखकर हल कर लेता था, फिर उसे छोटे छोटे अक्षरों में पटरी या कॉपी पर उतार लेता था। तमाम दलित लड़कों को रावण की सेना में विभिन्न राक्षसों की भूमिका दी जाती थी। हम राक्षस बने रामलीला में रोज मरते रहते थे। अगली पंक्ति, आज़ादी के बाद स्कूली छात्रों के बीच श्रमदान एक आवश्यक क्रिया होती थी, जिसके तहत हम स्कूल पहुंचते ही पूरे स्कूल की सफाई करते। अगली पंक्ति, पढ़ाई के दृष्टिकोण से हेडमास्टर परशुराम सिंह मेरे सबसे प्रेरणा स्रोत थे। वे हमेशा कक्षा में मेरी प्रशंसा करते और जब ज़्यादा खुश होते तो कहते, ई चमड़ा एक दिन हमरे स्कूल का इज्जत बढ़ई। अगली पंक्ति, पनिया भरत के हीन कर टिकवा हरैल रामा रोवत घरवा आवे ले रे सावर गोरिया। अगली पंक्ति, आम भाषा में धोबी धोबियवा नाच कही जाने वाली यह दुनिया की एकमात्र ऐसी नृत्य शैली है जिसमें घंटियाँ घंटियों वाला घुंघरू पैर के बदले कमर में बांधा जाता है। मुर्दहिया के गिद्ध तथा लोकजीवन से। पोखरे की तरफ से आते हुए रामचरण यादव जी मुझे देखकर बोल पड़े, आज तक कौनो काम ना होई, इन कनवा ई कनवा समहने पड़ी गयल। इसके बाद उन्होंने तेज आवाज़ में पूछा, कहवा जात हऊ रे हऊ र कनवा। अगली पंक्ति, सन उन्नीस सौ उनसठ की गर्मी ग्रीष्म ऋतु लगातार दो साल से अकाल के कारण निहायत दुर्दीन में बदल चुकी थी। दलित बस्ती में चिट्ठी लिखने वाले के रूप में मेरी मांग बहुत बढ़ गई थी। अगली पंक्ति, किश्नू भौजी दो बच्चों की माँ थी, किंतु उम्र मुश्किल से बाईस साल। इसके अंदर दुखड़ा सुनाने की अद्भुत वर्णनात्मक शैली का समावेश था। अगली पंक्ति, आज जब मैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के एक बड़े सेंटर का प्रोफेसर एवं अध्यक्ष बन चुका हूँ तो यह स्वीकारने में गर्व होता है कि इसके पीछे मेरी प्रेरणा के असली जनक वे तीन गरीब मजदूर थे जिन्होंने मुझे छोटी उम्र में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की तरफ अनजाने में ही खींचा था। इनमें एक थे सोवियत संघ के समूही खेती वाले मुन्नर चाचा, दूसरे डांगे को डंगड़िया कहने वाले सोनई तथा तीसरे थे डडियल जेदी चाचा।
अगली पंक्ति, इस क्षेत्र में स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व तेज बहादुर सिंह नामक एक प्रख्यात कम्युनिस्ट नेता ने किया था। उन्होंने वर्षों तक भूमिगत रहकर काम किया था। इस पूरे क्षेत्र पर उनका विशेष प्रभाव था। अगली पंक्ति, इन भांड मंडलियों में वे सामाजिक कुरीतियों पर लोक शैली में तरह तरह के व्यंग्य द्वारा प्रस्तुति को बहुत ही मार्मिक बना लेते थे। उनका एक गीत मुझे आज भी स्मरण होते ही रोमांचित कर देता है, जिसकी कुछ पंक्तियाँ इस प्रकार है। हरिजन जाति सहे दुख भारी हो, हरिजन जाति सहे दुख भारी, जेकर खेतवा दिन भर जोतली उहे देला गाड़ी हो दुख भारी, हरिजन जाति सहे दुख भारी। अगली पंक्ति, इसी कुरीति पर एक विरहा शैली में बड़ा ही लोकप्रिय गीत गीत गाया जाता था, जिसकी इन पंक्तियों में बहुत गूढ़ तथ्य छिपे रहते थे, जैसे बाबा विदा करो ल लड़िका के मेहरिया, रहरिया में बाजे घुंघरू। अगली पंक्ति, इस कड़ी में बारात प्रस्थान के समय एक खास किस्म का नृत्य किया जाता था जिसे दुक्कर कहते थे। यह बहुत शक्तिशाली नृत्य होता था। इसमें सिर्फ दो कलाकार, एक दफला वादक तथा दूसरा दुक दुक्कड़ची नर्तक होता था। अगली पंक्ति, ऐसे ही एक नाच हुआ करता था हुड़क। हुड़क की ध्वनि पर कहड़वा। हुड़क डमरू की आकृति वाला उससे काफ़ी बड़ा वाद्य होता था, जिसे कलाकार अपनी बाँह के नीचे कांख में दबा लेता था तथा उसे अपनी केहुनी से बजाता था, भूतनिया नागिन से। इस बीच हमारे घर में भी एक विचित्र स्थिति पैदा हो गई थी। मेरी माँ बस्ती के किसी भी व्यक्ति से बात करती, पिताजी तुरंत उसके चरित्र पर उंगली उठाना शुरू कर देते थे। सन 1961 के ही जाड़ों की बात है, पिताजी माँ को मारने के लिए फर फरूही लेकर दौड़े। मैं वहीं खड़ा था। मैंने बहुत ज़ोर से पिताजी को एक तमाचा मारा। उन्होंने मुझे उलट कर वैसे ही मारा। उनका तमाच तमाचार इतना ज़ोर का था कि मैं कुछ देर के लिए चौंधिया सा गया था। अगली पंक्ति, किंतु इस घटना का परिणाम यह हुआ कि आगे पिताजी माँ को मारने से घबराने लगे। बस्ती के लगभग सभी लोगों ने मुझे सही ठहराया। अगली पंक्ति, समय ज्यों-ज्यों बीतता गया, माँ और पिताजी की लड़ाई में मैं पिताजी का दुश्मन बनता गया। अगली पंक्ति, अगला साल सन उन्नीस सौ बासठ देश के तीसरे चुनाव वाला साल था। इसकी दस्तक से पहले ही स्कूल में एक बार फिर विकास प्रदर्शनी लगाई गई। इस बार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों में पहली बार एक फिल्म दिखाई गई जिसका नाम था चक्रधारी। अगली पंक्ति, बाद में बाबा हरिहर दास ने बताया कि स्वामी करपात्री जी देश में रामराज लाने के लिए काम कर रहे हैं। जाहिर है कि पार्टी राम राज्य परिषद चुनाव मैदान में थी।
अगली पंक्ति, कुल मिलाकर हमारे क्षेत्र में कांग्रेस, कम्युनिस्ट तथा प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का काफ़ी प्रभाव था, किंतु हमारे गांव में कोई जनसंघ का नाम लेवा नहीं था। अगली पंक्ति, हमारे स्कूल पर हजारों लोगों का मजमा लगा हुआ था। सुबह से शाम तक चुनाव की सारी प्रक्रिया में मैं देखता रहा। मतदान बंद होने के बाद मैं अपने पिता तथा माँ के साथ वापस घर आ रहा था तो पिताजी ने मुझे बताया कि बाबा हरिहर दास ने उन्हें दो रुपया दिया, इसलिए उन्होंने रामराज को वोट दे दिया। अगली पंक्ति, जुलाई उन्नीस सौ बासठ में जब स्कूल खुला तो नौवीं कक्षा का नज़ारा ही कुछ और था। मैं काफ़ी उत्साहित था। अन्य विषयों के साथ रेखा गणित एक नया विषय था। प्रधान अगली पंक्ति, प्रधानाध्यापक धर्मदेव मिश्र लगभग रोज ही स्कूल पर सभा करते और बताते कि युद्ध के लिए हथियार के बदले अमेरिका सोना मांग रहा है। वे सुरक्षा कोष में सोना इकट्ठा करने के लिए प्रेरित करते। अगली पंक्ति, उस समय चीन के बारे में अनेक किस्से कहानियाँ स्कूल तथा गांव में फैली हुई थी। नग्गर चाचा का बेटा कुंदन न जाने कहाँ से सुनकर आया था। वह कहता था कि चीन में जब लोग साठ साल के बूढ़े हो जाते हैं तो उन्हें सरकार अच्छा खाना खाने की दावत देती है। फिर दावत में आई हजारों बूढ़ों को गोली मार दी जाती। चले बुद्ध की राह से। धर्मदेव मिश्र स्वयं कवि थे। कवि होने के नाते उन्होंने अपना उपनाम कमलेश रख रखा था। अगली पंक्ति, कमलेश जी भक्ति साहित्य में कृष्णा कृष्णा सई श्रई शाखा के बड़े प्रशंसक एवं अनुयायी थे। अगली पंक्ति, इसी बीच स्कूल के पास वाले मंदिर में एक विचित्र साधु आए। वे औरतों की तरह बड़े बड़े बाल बढ़ाए हुए थे, किंतु दाढ़ी मूछ सफचट थी। वे आभूषणों से लदे हुए थे। पैरों में पायल, हाथों में बड़े बड़े गुजहे, कमर में चांदी की करधनी, गले में मंगलसूत्र, कानों में तरकियां, नाक में नथुनी आदि वे पहने हुए थे। उनकी मांग में सिंदूर भी था, किंतु परिधान के नाम पर परिधान के नाम पर आधुनिक बिकनी की तरह उनकी लंगोटी ने उन्हें आकर्षण का केंद्र बना दिया था। अगली पंक्ति, वे राहुल जी की प्रसिद्ध पुस्तक वोल्गा से गंगा का नाम लेकर कहते थे कहते कि इसके अलावा उन्होंने सैकड़ों किताबें लिखी हैं। राहुल सांकृत्यायन के बारे में यह सब सुनकर मेरे मन में उत्कंठा जगती है कि मैं भी उनके जैसा होता तो कितना अच्छा होता। वोल्गा से गंगा में क्या है, इसके बारे में पारसनाथ पांडे कुछ भी नहीं बताते, किंतु बार बार कहते रहते थे कि यह पुस्तक सारे विश्व में जानी जाती है। अगली पंक्ति, आखिरकार जुलाई आ, आ ही गई। घर वालों के विरोध के बावजूद मैं सुबह बिना कुछ खाए खाली पेट स्कूल जाने लगा। घर पर सामूहिक संयुक्त पारिवारिक जीवन में व्यक्तिगत रूप से भोजन की व्यवस्था मेरे लिए असंभव थी। अगली पंक्ति, चूँकि हमारे स्कूल के संस्थापक बाबा हरिहर दास क्षत्रिय थे, इसलिए वहाँ इस समुदाय का बोला बोलबाला था। अधिसंख्य अध्यापक भी क्षत्रिय थे। ऐसे अध्यापकों में एक थे सुग्रीव सिंह, जो हाल ही में गोरखपुर विश्वविद्यालय से बीए पास कर अध्यापक बने थे। वे हिंदी पढ़ाते थे और वे मुझे खूब प्रोत्साहित करते थे। अगली पंक्ति, जब मैंने कहा कि पढ़ाई में सबसे आगे निकल गया तो वह बहुत खुश हुई। दूसरे दिन बाबा हरिहर दास स्वयं प्रिंसिपल धर्मदेव सिंह धर्मदेव मिश्र के साथ मेरे घर बधाई देने आ गए। अगली पंक्ति, सबसे बड़ा संकट यह था कि उन दिनों में जो वजीफा मिलता था वह कम से कम छः महीने बाद, अतः शुरू हो शुरू के छः महीने का खर्च स्वयं उठाना था। इस बीच एक बार फिर संकट मोचक के रूप में मेरे सामने वही हिंदी अध्यापक सुग्रीव सिंह प्रस्तुत हुए। उन्होंने मुझे फिर तीस रुपये दिए और कहा कि आजमगढ़ जाकर पढ़ाई जारी रखूं। अगली पंक्ति, उस जंगल में जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था, मुर्दहिया पीछे छूटती जा चली जा रही थी और साथ ही छूट रहे थे इस प्रिय स्थली के अनगिनत यादों के ढेर। गौतम बुद्ध के लिए जो स्थान था आम्रपाली का, संभवतः वही थी मेरे लिए नट, नटिनिया। आजमगढ़ में फाका कसी। उस दिन शाम को मामा मेरी हाई स्कूल की मार्कशीट टेस्ट कराने के लिए आजमगढ़ के प्रसिद्ध कम्युनिस्ट नेता तेज बहादुर सिंह के पास ले गए, जो उस समय विधान परिषद के सदस्य थे और मात मातबरगंज में ही रहते थे। अगली पंक्ति, इस कॉलेज में शीघ्र ही आश्चर्यचकित करने वाली बात यह लगी कि दोपहर के बाद चलने वाली कक्षाओं में अनेक अध्यापक सफ़ेद कमीज़ पर खाकी हाफ पैंट पहन कर आते थे। अनेक छात्र भी वैसे ही आते थे। पाँच बजे छुट्टी का घंटा बजते ही ये सभी कॉलेज प्रांगण में लगने वाली आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखा में शामिल हो जाते थे। अगली पंक्ति, धीरे धीरे पता चलने लगा कि आजमगढ़ का यह डीएवी कॉलेज संपूर्ण रूप से आरएसएस के अधीन था। अगली पंक्ति, इस तरह अंबेडकर हॉस्टल हॉस्टल के मेज तथा ढुक्कू की पकौड़ी की दुकान के बीच जूझते हुए आजमगढ़ की मेरी अनगिनत रातें फाका कसी से गुजरती रही। अब धीरे धीरे समझ में आने लगा कि घर से भाग हर व्यक्ति बुद्ध नहीं बन जाता। गृह त्याग के गृह त्याग के बाद चमत्कारिक शक्ति पाने के लिए ब्राह्मणों के चक्कर में बुद्ध भी भूखे रहकर शमशान में साधना करने लगे थे। किंतु जब चमत्कार नहीं मिला तो उन्होंने कह दिया कि बिना भोजन के दिमाग काम नहीं करता। उस समय मेरे लिए भोजन मिल जाना ही चमत्कार था।